बच्चो आज हम हिंदी कालंश में व्याकरन का भाग देखेंगे अभितक आपने व्याकरन में संग्या संग्या की परिभाशा उनके भेद सर्वनाम सर्वनाम की परिभाशा और उनके भेद इनकी जानकारी प्राप्त कर ले तो आज हम व्याकरन में विशेशन वीशेशन की परीभाशा क्या है? वीशेशन की से कहते हैं? अर वीशेशन की कौन-कौन से भेदे? इनकी बारे में जानकारी लेंगे अभी आगी देखिये भाशा में कुछ शक्त ऐसे होते हैं जो संग्या या सर्वनम शब्दों की विशेष्टा बताने का काम करते हैं जैसे लाल सेब इसमें लाल सेब के रंग संबंदी विशेष्टा बता रहा है कि सेब का रंग लाल है देखिए भाषा में कुछ ऐसे शब्दों होते हैं जो संग्या या सर्वनम, यानिकि संग्या या सर्वनम शब्दों की विशेष्टा बताने का जो कार्य करता है, जो काम करता है, वह विशेष्टन शब्द कहलाता है. जैसे यहाँ पर उदारन दिया है लाल सेब, सेब यानि की एपपल तो सेब का रंग जो है वो लाल है तो यहाँ पर सेब के रंग संबंदी जो विशेशता बता रहा है कि सेब का रंग लाल होता है यहाँ पर लाल जो है वो रंग का नाम है और सेब जो है वो संग्या है तो यह सेब यानि संग्या के बारे में विशेश जानकारी देने वाला यह लाल रंग का यानि लाल शब्द है वह होता है विशेशन क्योंकि वो सेव की विशिष्टा बता रहा है कि वो कौन से रंग का है आगे देखिए निम्न लिकित उधारन देखिए यापर मैंने उधारन दिये है पहला है राम को कच्छे अम्रुद चाहिए दूसरा उधारन है मुझे थोड़ी चीनी चाहिए तीसरा उधारन है मैदान में तीन लड़के खड़े हैं अभी इन वाक्यों में कच्छे थोड़ी और तीन ये शब्द जो है वह अपनी अपनी संग्याओं के गुन, मात्रा, संख्या, आदी से संबंदित विशेशताय बता रहे हैं और यही शब्द विशेशन होते हैं जैसे पहले उधारन में देखिए राम को कच्छे अमरूद चाहिए राम को अमरूद कैसे चाहिए तो कच्छे यानि अमरूद के बारे में विशेश जानकारी शब्द देता है कच्छे तो यह क्या है अम्रूत की विशेषता बताने वाला शब्द है कच्चे दूसरे उदारन में मुझे थोड़ी चीनी चाहिए कितनी चीनी चाहिए तो थोड़ी जादा या तो थोड़ी चाहिए तो चीनी के बारे में थोड़ी शब्द जो है वह विशेष्टा चीनी के बारे में बता रहा है थोड़ी चीनी तीसरा उदारन है मैदान में तीन लड़के खड़े है कितने लड़के खड़े है तो तीन लड़के लड़कें की संक्याया पर तीन बताई है तो यह तीन जो शब्दे हो लड़कों के बारे में विशेषता बता रहा है कि यह वहाँ तीन लड़के खड़े हैं तो इस तरह से कच्चे थोड़ी तीन यह शब्द अपने अपने संग्याओं के गुन कच्चा पका यह जो गुन है मात्रा यानि कि क्वांटिटी कितने यानि कि यहाँ पर तीस्रे उदार में बताया था कि तीन लड़के वैसे संख्या यानि कि तीन, चार, पाँच जो भी संख्या नंबर जिसे हम कहते हैं उनके बारे में संबंदित विशेषता बताते हैं वही शब्द होते हैं विशेषन जैसे कच्चे, थोड़ी और ती ये संग्या के बारे में विशेषता बता रहे हैं शब्द इसलिए हम उसे विशेषन कहते हैं आगे देखिए विशेषन की परिभाषा क्या है संग्या या सर्वनाम की विशेश्ता बताने वाले शब्दों को विशेशन करते हैं फिर से मैं तो हुराती हूँ संग्या या सर्वनाम की विशेश्ता बताने वाले शब्दों को हम विशेशन करते हैं जैसे गेंद गोल है गेंद जो कि हम उसे बॉल कहते हैं वो गोल है तो गेंद के बारे में गुन बताया है तो गेंद क्या है गोल गोल ये आकार से हम लोग उसे गोल कहते हैं तो गेंद के बारे में जो गोल शब्द है वो विशेशता बता रहा है कि वो गेंद कैसी है तो गेंद गोल है दूसरा उदारने लड़की सुन्दर है यहा इसलिए यह आपर लड़की सुन्दर है इस उधारन में सुन्दर शब्द जो है वो विशेशन है क्यों लड़की के बारे में विशेश जानकारी देता है आगे देखिए विशेशन के प्रकार अभी हमने विशेशन की परिभाशा क्या है वो देखा तो अभी विशेशन के प्रकार कितने है वो देखते है विशेशन के प्रकार चार है पहला है गुनवाचक विशेशन, संख्यावाचक विशेशन, परीमानवाचक विशेशन और सार्वनामिक विशेशन देखिए मैं फिर से दोराती हूँ पहला प्रकार है गुनवाचक विशेशन, संख्यावाचक विशेशन, परिमान वाचक विशेशन और चवता है सार्वनामिक विशेशन यह विशेशन के चार प्रकार है तो पहला हम देखते हैं गुनवाचक विशेशन उसकी परिभाषा गुनवाचक विशेशन किसे कहते हैं? उनके उदारन कौन-कौन से हैं ये देखते हैं गुनवाचक विशेशन जो शब्द किसी वेक्ती या वस्तू के गुन, दोश, रूप, रंग, आकार, स्वभाव, दशा, आदी का बोध कराते हैं, उन्हें गुनवाचक विशेशन कहते हैं मैं फिर से समझाती हूँ जो शब्द किसी वेक्ती या वस्तू के बारे में, जैसे कि उनका गुन, या दोश, रूप, रंग हो, आकार हो, स्वभाव, दशा, यानि अवस्ता हो, आदी के बारे में बोध, यानि हमें पता करवाते हैं, वह गुनवाचक विशेशन होता है जैसे सुंदर फूल, मीठा आम, गरम चाय, छोटी रसी, फूल कैसे है, तो सुंदर यहाँ पर फूलों के, यानि कि सुंदर विशेशता बताई है, फूलों के लिए, मीठा आम, आम कैसा है, तो मीठा है, या मीठा जो है, वह गुनवाचक वारे में, गरम चाय, चाय कैसी ह तो गरम चाय है, छोटी रस्ती, रस्ती केसी है तो छोटी, यह जो संग्या यह सर्वाना में उनके बारे में फिर गुन हो सकता है, दोश हो सकता है, रूप या रंग हो या आकार स्वभाव दशा, आधी के बारे में जो बोधकर आते हैं वही शब्द होता है विशेशन, जैस पर सुंदर, मीठा, छोटी, गरम यह क्या है फूल, आम, रसी और चाय के लिए विशेषता बता रहे है यह शब्द है इसलिए यह शब्द विशेषन यानि कि गुन वाचक विशेषन कहते है क्योंकि उनका जो गुन है फूलों का यहापर गुन बताया है कि सुंदर पूल है आम का क्या बताया है कि मीठा आम है चाय कैसी है तो गरम चाय है और रसी कैसी है तो छोटी है तो इनका गुन बताया है इसलिए यह शब्द जो है गुन वाचक विशेषन के उधारन है आगे दीए सेंटेश याने की वाक्या में मैंने इहाँ उधारन दिये है नमन महनती लड़का है नमन कैसा लड़का है महनती है महनती है गुन है नमन का गुलाब का पूल सुंदर है यह disc गुलाब के पूल की विशिश्टा है, शम्तयन की गुन बता रहा है। कैसे कागज लाना है तो सपहेद कागज के बारे में, यानि सपहेद जो रंग है, वह कागज की विशिश्टा बता रहा है। मुझे ठंडी चाई पसंद नहीं है कौन सी चाई पसंद नहीं है मुझे यहाँ पर ठंडी लिका है यानि चाई का जो गुन है ठंडी यह विशेशन विशेशता बता रहा है ठंडी चाई के बारे में मतलब ठंडी शब्द जो है वो विशेशन है गुन है वो चाय का इसलिए यह गुनव अचक विशेशन का उधारन है नमन मेहनती लड़का है गुलब का फूल सिंदर है सफेद का गजलाओ मुझे ठंडी चाय पसंद नहीं है यह थे हमारे गुनव अचक विशेशन के उधारन दूसरा प्रकार अब विशेशन का दूसरा प्रकार है हमारा संख्या वचक विशेशन जैसे पहला गुनवचक देखा तो हमने वहाँ पर देखा कि कोई वेक्ति या कोई वस्तु के बारे में जैसे आकार, रूप, रंग, अवस्ता, गुन, उनके बारे में विशेश जानकारी देने वाला शब्द होता है गुनवाचक विशेशन और यहाँ पर संख्यावाचक विशेशन में क्या होता है तो जिस विशेशन से वस्तू की संख्या का पता चले उसे संख्यावाचक विशेशन कहते है संख्या यानि की नमबर यानि यहाँ पर बताया है कि जिस विशेशन से कोई वस्तू की संख्या यानि नंबर का पता चलता है वह संख्या वाचक विशेशन कहलाता है बहुत ही यह इजी है जैसे कि चार लड़के, दस पतंग, कुछ खिलों ने, कई आदमी अब यहाँ पर लड़कों के बारे में बताया है कि चार लड़के है पतंग के बारे में यहाँ बताया है, दस पतंग है खिलों ने के बारे में कुछ खिलों ने है, वहाँ पर संख्या नहीं बताया है उसका संख्यावाचक के जो आगे तो प्रकार है जो कि संख्या के अनुसार निशित और अनिशित जो कि हम आगे के स्लाइड में देखने वाले हैं तो कुछ खिलोने कई आदमी यहाँ पर हमें शूर पता नहीं है ना कि खिलोनों की संख्या कितनी है आदमियों के कितनी है कहते हैं, चार लड़के, दस पतंग, कुछ खिलोने और कई आदमी, यह संख्या वाचक विशेशन के उधारन है, आगे देखिए, संख्या वाचक विशेशन के प्रकार, जो कि मैंने अभी बताया था ना, कि जो नंबर है, यानि संख्या से अभी पता चलता है, लेकिन जहां नंबर नहीं होता है, उसे के लिए यहाँ पर निशित संख्या वाचक विशेशन का एक प्रकार है, जैसे संख्या वाचक विशेशन के दो प्रकार में से पहला प्रकार है, निशित संख्या वाचक विशेशन, निशित यानि कि शूर हमीं पता चलता है, कि कितने काउंट, यानिकि कितने नंबर है और दूसरा प्रकार है अनिश्रित संख्यावाचक विशेशन तो पहला प्रकार देखते हैं निश्रित संख्यावाचक विशेशन निश्रित संख्या का बोध कराने वाले शब्दों को निश्रित संख्यावाचक विशेशन कहते हैं यह बहुत ही सरल और simple है परिभाशा यहां से प्रश्ण में ही उसका उत्तर है जैसे कि निश्शित संक्या यानि कि संक्या यानि कि नंबर हमें पता चलता है कि कि कितने नंबर है तो वह होता है विशेशन यानि निश्शित संक्या वाच विशेशन होता है जैसे कि दो केले साथ रंग केले कित के उधारन मेरे घर में चार लोग रहते हैं वह तीसरी कक्षा में पढ़ता है राम ने दो केले खाई अब यहाँ देखिए मेरे घर में कितने लोग है तो यहाँ पर हमें निश्रित संख्या दिये हैं जैसे चार लोग है चार लोग मेरे घर में रहते हैं तो लोगों के बारे में जो चार संख्या निश्रित रूप से बताई हैं इसलिए मेरे घर में चार लोग रहते हैं चार लोग यह निश्रित संख्या वाच्च विशेशन का उधारन है दूसरा उधारन है वह तीसरी कक्षा में पढ़ता है तीसरा उदारन है राम ने दो केले खाए कितने केले खाए तो दो यहाँ पर शुर यहने की संक्या हमें निशित रूप से पता चलती है कि दो केले खाए तो यहाँ पर दो केले निशित संक्या वाचक विशेशन का उदारन है अभी आगे का हम देखते है अनिशित संक्यावाचक निशित की ओपोजिटियने की एक तम विरोध ही यह परिभाशा है जैसे निशित संक्यावाचक में अभी पता चलता है कि शूर वो कितनी नंबर है यहाँ पर पता नहीं चलता है कि नंबर जैसे जिस विशेशन से निशित संक्यावाचक विशेशन केते हैं जैसे कि पहले में निशित संक्यावाचक में हमें शूर संक्या का कितनी संक्या है वो पता चलता है तो यहाँ पर बोद नहीं होता यानि हमें निशित संख्या नहीं मिलती हैं मतलग जिस विशेशन से निशित संख्या का बोद न हो उसे अनिशित संख्या वाचक विशेशन कहते हैं जैसे कि कुछ खिलो ने, कई लड़के, खिलो नों का यापर संक्या नहीं दिये, कि कितने खिलो ने थे, कुछ खिलो ने है, मतलब शुर निशित पता नहीं कि कितनी संक्याओं में, इसलिए यापर है कुछ खिलो ने यह अनिशित संक्याओं चक है, कई लड़के, पता नहीं यह कितने टोटल लड़के थे, नमपर पता नहीं है, इसलिए है आपर कई लड़के, कई क्या है अनिशित संक्यावाचक विशेशन का उदारने, लड़कों की संक्याई आपर निशित रूप से नहीं पता है, इसलिए हो कई लड़के हम लोग कह सकते हैं, जैसे कि कई लड़ के कुछ खिलोने यह क्या है अनिशित संक्यावाचक विशेशन है अभी अनिशित संक्यावाचक विशेशन के बाक्यों में मैंने उदाहरन दिये हैं देख लेते हैं मैंने उसे कई बार समझाया कई बार मतलब बहुत जादा टाइम तक है ना पता ने कितने दिनों तक संक्या का पता नहीं है अनिशित रूप से है इसलिए मैंने उसे कई बार समझा यहापर कई क्या एगा अनिशित संक्यावाचक मिशेशन यहापर दूसरा उदारन है पवन ने मेले से कुछ खिलोने खरीदे कितने खिलोने खरीदे इवहां पर हमें संक्या पता नहीं है तो यहापर कुछ खिलोने है अनिशित रूप से खिलोने है यहाँ इसलिए हम लोग कुछ खिलोने यह जो है वो अनिशित संक्यावाचक विशेशन का उदारन है जैसे कि पवन्ने मेले से कुछ खिलोने खरीदे तीसरा उधारन है मेरा थोड़ा ग्रिहकार्य बाकी है एक, दो, तीन ग्रिहकार्य जिस तरह से हम संक्यावाच्चक में कह सकते हैं संक्या का नाम तो यहाँ पर अनिशित संक्यावाच्चक में संक्या का पता नहीं चलता इसले तो हम उसे अनिशित संक्यावाच्चक कहते हैं जैसे यह उदारन है मेरा थोड़ा ग्रियकारिय बाकी है थोड़ा यानिकी कम जादा या जो भी है यह अनिशित रूप से बता रहे है थोड़ा सा ग्रहकारिय मेरा बाकी है थोड़ा यह क्या है अनिश्यत संख्या वाच्चक विशेशन का उदारण है निश्यत यानि की शुर पता चलता है संख्या का नाप और अनिश्यत यानि की संख्या पता नहीं चलती है निश्यत रूप से नहीं होती है इसलिए तो उसे ह प्रकार थे उसमें से हमने पहला देखा गुनवचक विशेशन और दूसरा देखा संख्यावचक विशेशन। संख्यावाचक विशेशन के हमने दो प्रकार देखे पहला है निश्रित संख्यावाचक और दूसरा प्रकार था और निश्रित संख्यावाचक विशेशन और आगे के जो विशेशन के दो प्रकार है वह हम अगली कालांश में देख लेंगे तो मुझे अभी आशा है कि मैंने जो आपको ये दो प्रकार जो सिखाये है गुनवाचक विशेशन, दूसरा प्रकार ता संख्यावाचक विशेशन, संख्यावाचक विशेशन के दो उपप्रकार है निश्रित गुनवाचक विशेशन और अनिश्रित संख्यावाचक विश यह मैं आशा करती हूँ, धन्यवाद